नमस्कार दोस्तो राजिस्तान मोसम ताज़ समचार में आप सभी प्रदेश वासियों का हारदिक स्वागत है दोस्तो राजिस्तान मोसम से जुड़ी इस चैनल पर बिल्गुल लेटेस्ट और सठीक जानकारी आप तक अपडेट की जाती है इसे के साथ मैं आपको बता दे राजिस्तान में इस महीने मानसून खूब महरबान है और सितंबर की महीने में प्रदेश में जमा जम बरसात हो रही है एक तरप जहां इस साल हुए कम मानसून ने जलास्यों और बांदों में पानी की कमी से सब को चिंता में डाल दिया था कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिए जो भी छेत्रिये नदी नाले हैं वो पूरी तरह से जलमग्ण हैं जहां पर देखें चारों और पानी ही पानी नजर आ रहा है आपको बता दे मौसम विवाग के अनुसार 20 से 23 सितंबर तक पूरवी राजस्थान में भारी से बहुत भारिस होनी की संभावना मौसम विवाग के द्वारा जताई गई है दिशे के साथ में IMD के पूरा अनुमान में कहा गया है कि कम दबाब का जो छेत्र है वो अगले 24 गंटों में राजस्थान में भारी भारिस होनी के संकीत दे रहा है दोस्तों राजस् सितंबर को कई जिलों में अति भारी बारिस की संभावना जताई गई है प्रदेश में इसका असर बीते रविवार से ही दिखाई दी रहा है कई इलाकों में अच्छी बारिस हो रही है मौसम विवाग द्वारा बरसात को लेकर जैपूर के लोगों को भी अलर्ट किया गया हैं दोस्तों आपको बता दे कि 20 से और 24 सितंबर तक राजिस्तान की शिरोही उदैपूर डोंगरपूर प्रताबगड बांसवाडा राजसमंद कूटा जालावाड और बारा जिले में कहीं कहीं पर भारी बरसात हो सकती है तो वहीं पश्चिमी राजिस्तान में नागोर प अपडेट पाने के लिए आप अभी ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिए ताकि राजिस्तान मोसम से जुटी हरपल की अपडेट आपको इस चैनल पर मिलती रहे तता राजिस्तान के किस जिले से आप वीडियो देख रहे हैं कोमेंट बोक्स में हमें आवेस से बताएं धन्यवाद दोस्तों